दोस्तों STUDY91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं 1857 की क्रांति से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों को लेकर के। अच्छा, बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्हें लगता होगा सर इस तरह के क्रांति संबंधित सवाल तो सर हम चुटकियों में हल कर देते हैं। तो चुटकियों में दोस्तों मैं एक छोटा सा सवाल आपसे पूछता हूं। कुछ सवाल मैंने स्क्रीन पर रखे हैं, क्या आप इन सवालों का जवाब दे सकते हैं? बहुत आसान सा सवाल है कि ग्वालियर में 1857 के क्रांति के विद्रोह का दमन ये किस अंग्रेज अधिकारी ने किया था? क्या आप आसानी से इसका जवाब दे सकते हैं? बहुत सोच समझ के आप आसानी से सही उत्तर दीजिएगा क्योंकि कोई ऑप्शन आपके सामने नहीं है। या फिर मान लीजिए परीक्षा में आपसे सवाल पूछ दे कि किसके अनुसार 1857 की क्रांति केवल एक सैनिक विद्रोह थी, यह किसने कहा था, किसने कहा था, किसके अनुसार यह कथन है, यह कथन किसका, इस तरह से भी दोस्तों सवाल बनते हैं। और आज की क्लास में इस तरह के कथनों की भरमार है। जी हां दोस्तों, और भी लिख रहा है किसने 1857 की क्रांति को एक षड्यंत्र की संज्ञा दिया था। किसी ने षड्यंत्र कहा, किसी ने सैनिक विद्रोह कहा, किसी ने तो यह तक कह दिया कि न तो 1857 की क्रांति न तो प्रथम क्रांति थी, न कोई जो है स्वतंत्रता संग्राम था, ना ही किसी तरह का सैनिक विद्रोह था। ठीक है, इतना तक दोस्तों बहुत सारे लोगों ने कहा। 1857 की क्रांति को किसने राष्ट्रीय विद्रोह बता दिया, देश का राष्ट्रीय विद्रोह दोस्तों किसने कहा? या सवाल आ जाए कि किस उर्दू कवि ने 1857 की क्रांति को अपनी आंखों से देखा था, ठीक है, उस कवि का नाम क्या है, क्योंकि उसकी रचना में दोस्तों इस क्रांति के बारे में बहुत कुछ मिलता है। अठारह सौ क्रांति, 1857 की क्रांति के समसामयिक इतिहासकार कौन है, उस समय के इतिहासकार कौन है, ठीक है, जो उस समय में थे, 1857 की क्रांति जिनके समक्ष हुआ था उस समय के इतिहासकार का नाम बताना, बाद के इतिहासकारों की बात हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इस तरह के एंटीक प्रश्न आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगर आपको इन प्रश्नों का जवाब आता भी है तो भी आइए चर्चा करते हैं, क्योंकि आगे 30 सवाल है और कोशिश करिएगा कितने सवाल आप सही कर पाते हैं। कोशिश में आप जारी रखिए कि कितने सवाल सही होते हैं। आज हमारा दोस्तों 104था दिन है, ठीक है। इसके पहले कुल 103 लेक्चर मैं दे चुका हूं, जिसमें 45 लेक्चर एंशिएंट हिस्ट्री से संबंधित हैं, 46 से लेकर 91 तक का जो लेक्चर है वो मिडावल हिस्ट्री से संबंधित है, और 92 नंबर से 92 नंबर से दोस्तों हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास अटेंड कर रहे हैं, तो 104 नंबर तक की क्लास हमारी पहुंच चुकी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3091 से लेकर के 3120 तक के सवालों पर चर्चा करेंगे, लेकिन याद रखिएगा दोस्तों आज तक हम लोग 3000 से ज्यादा सवाल पढ़ चुके हैं, 3100 सवाल दोस्तों आज हमारा कलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। याद रखिएगा STUDY91 के प्लेटफॉर्म से दोस्तों फाउंडेशन बैच स्टार्ट किया गया है, और इस फाउंडेशन बैच में दोस्तों एनसीईआरटी के पुस्तकों के तथ्यों को शामिल करते हुए भी दोस्तों चीजें पढ़ाई गई हैं ताकि कुछ भी छूटे ना पाए, ठीक है। अपने आप में एकदम एंटिक बैच है दोस्तों, जीरो लेवल से एडवांस लेवल की तैयारी कराएगा। कोई भी परीक्षा भारत का आप इसके बाद दे सकते हैं अगर आप इसमें से ये बैच ज्वाइन कर लेते हैं। हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। सीधे सवालों पर आते हैं और एक एक सवालों के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, 104था लेक्चर है, 3091 से लेकर 3120 तक के सवालों पर चर्चा करेंगे, और आज का सवाल संबंधित है 1857 की क्रांति से, ठीक है। स्टार्ट किया जाए, बहुत आसान सवालों से शुरू करेंगे दोस्तों। अठारह के विद्रोह की महत्वपूर्ण विशेषता क्या रही? जी हाँ दोस्तों, क्या इसकी महत्वपूर्ण विशेषता रही दोस्तों? तो विशेषता के रूप में हम कह सकते हैं कि हिंदू मुस्लिम दोस्तों एक साथ मिलकर लड़े थे। हिंदू मुस्लिम, Hindu Muslim Ekta को दोस्तों हम इसकी विशेषता मान सकते हैं। Hindu Muslim Ekta को हम इसकी विशेषता मान सकते हैं। क्यों? क्योंकि दोस्तों अगर 1857 की क्रांति में आप दिल्ली की बात करिए तो वहां से दोस्तों बहादुर शाह जफर लड़ रहे थे, क्रांति का नेतृत्व कर रहे थे। आप लखनऊ की बात करिए तो वहां से Begum Hazrat Mahal कर रही थी। इसी तरह से आपने अहमदुल्ला का नाम सुना होगा, ठीक है, खान, खान, खान अब्दुल गफ्फार खां का नाम सुना होगा। दोस्तों तमाम खान अब्दुल गफ्फार खां वो नहीं, वो लगा रख दीजिए, ठीक है, उनका नाम नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो अहमदुल्ला का नाम सुना होगा, Maulvi Ahmadullah का, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों तमाम नाम आपके सामने हैं जो आ, क्या है दोस्तों मुस्लिम धर्म से संबंधित है और हिंदू धर्म के लोग भी लगे थे। जैसे Nana Saheb पेशवा की बात कर दें, जैसे Tatya Tope की बात कर दें, जैसे रानी लक्ष्मीबाई की बात कर दें। मुस्लिम में एक नाम याद रखेगा, इलाहाबाद से Liaquat Ali ने नेतृत्व किया था। तो तमाम ऐसे लोग हैं दोस्तों जिन्होंने नेतृत्व किया। तो Hindu Muslim Ekta को दोस्तों इसकी विशेषता मान सकते हैं, ठीक है। अच्छा, लिख रहा दोस्तों अगला सवाल कि 1857 की क्रांति ये किस कारण दोस्तों असफल रही? हालांकि क्रांति के बाद दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी दोस्तों उसका अंत हो गया भारत से। क्रांति के बाद क्या हुआ दोस्तों, East India Company, East India, East India, India Company दोस्तों क्या हो गया, भारत से इसका शासन क्या हो गया, शासन समाप्त हो गया, ठीक है, शासन समाप्त हो गया। लेकिन इतना हमारे लिए काफी नहीं था, क्यों? क्योंकि इसके बाद दोस्तों, इसके बाद किसका शासन स्टार्ट हो गया, इसके बाद, इसके बाद ब्रिटिश, ब्रिटिश, जी हाँ दोस्तों ब्रिटिश में मात्रा सही करें, ब्रिटिश सरकार का, जी हाँ दोस्तों सरकार का या सम्राट का शासन यहां से प्रारंभ हो जाता है, ठीक है। तो कंपनी का शासन जा रहा है तो कौन सा हम आजाद हो जा रहे हैं, हम उसके बाद भी दोस्तों गुलाम है, ठीक है। खैर अलग बात है, लेकिन असफलता दोस्तों क्या रही, तो असफलता यही रहा दोस्तों कि यहां पर एक केंद्रीय, Kendriya Sangathan की कमी महसूस हो रही थी, ठीक है। अगर कोई ऐसा Kendriya Sangathan रहा होता जिससे सारे लोग जुड़े रहे होते तब बात कुछ और रही होती। या फिर हम कह सकते हैं दोस्तों पूर्व योजना की कमी थी, ठीक है, पूर्व योजना, योजना की कमी देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि दोस्तों जब मैंने आपको 1857 की क्रांति पर इसके पहले वाला लेक्चर दिया तो आपको बताया था कि क्रांति अलग-अलग समय पे अलग-अलग जगह पे स्टार्ट हुई, ठीक है। मतलब मेरठ से क्रांति, क्रांति की शुरुआत हो रही है 10 तारीख को, तो दिल्ली में 12 को स्टार्ट हो रहा है, झांसी में 4 जून को स्टार्ट हो रहा है, कानपुर में दोस्तों बाद में स्टार्ट हो रहा है, इसी तरह से इलाहाबाद आते आते क्रांति को जुलाई महीना हो गया था, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों क्रांति अलग-अलग समय पर स्टार्ट हुई, जिसके वजह से अंग्रेजों को मौका मिल गया और वो अलग-अलग स्थानों पर पहुंच करके क्रांतियों को उन्होंने दबा दिया, ठीक है। जो भी विद्रोह कर रहे थे या जो 1857 की क्रांति में नेतृत्व कर रहे थे उनको दोस्तों दबा दिया गया, ये कारण रहा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं Kendriya Sangathan की कमी नजर आई, कहीं ना कहीं पूर्व योजना की कमी नजर आई, और एक समय पर एक साथ क्रांति पूरे देश में नहीं हुई, ठीक है, अलग-अलग समय पर हुई, जो कि सबसे बड़ी कमजोरी थी उस समय की, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहां नाम दे रहा ग्वालियर का। ग्वालियर की चर्चा हम क्यों कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि हम झांसी की चर्चा किए थे लेकिन ग्वालियर की चर्चा नहीं किए थे। तो ग्वालियर में विद्रोह का दमन दोस्तों किसने किया था, तो दोस्तों ग्वालियर जो है ये झांसी के निकट है, ठीक है। ग्वालियर जो दोस्तों याद रखेंगे ये झांसी के झांसी के निकट है। तो दोस्तों झांसी के निकट होने की वजह से झांसी में दोस्तों याद रखेगा ह्यूरोज ने किया था, ठीक है। तो याद रखेगा ह्यूरोज के साथ दोस्तों लड़ाई हुआ था किसका, रानी लक्ष्मीबाई का। इसी ह्यूरोज ने रानी लक्ष्मीबाई को कहा था कि पूरे 1857 की क्रांति में जहां तक भी विद्रोह हो रहा दोस्तों उसमें एक अकेली महिला मर्द है, ठीक है। रानी लक्ष्मीबाई को ऐसा इसने कहा था। तो ह्यूरोज का नाम याद रखेगा। इसी ह्यूरोज को दोस्तों भेजा गया था कहां पर, ग्वालियर भेजा गया था, याद रखेगा, क्योंकि ग्वालियर नजदीक था इसलिए ग्वालियर में विद्रोह को दबाने का काम किसने किया था, तो याद रखेंगे ये ह्यूरोज ने किया था, ठीक है। Tatya Tope दोस्तों जो शुरुआत में Nana Saheb के साथ थे, कानपुर में सहयोग दे रहे थे, बाद में दोस्तों Nana Saheb ने कहा Tatya Tope से एक काम करिए, आप तुरंत जाइए और झांसी में जाकर के रानी लक्ष्मीबाई का साथ दीजिए। तो वहां से कानपुर से चल के कहां गए थे दोस्तों, झांसी आ गए थे। इस तथ्य को भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। लिख रहा 1857 ईस्वी के विद्रोह की असफलता के बाद, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, असफलता के बाद बहादुर शाह जफर को किस स्थान पर दोस्तों निर्वासित कर दिया गया? तो दोस्तों इनको रंगून भेज दिया गया। कहां भेज दिया गया दोस्तों? रंगून। ये रंगून है कहां पर दोस्तों? तो ये रंगून है म्यांमार देश में, ठीक है। अंग्रेजों ने गिरफ्तार किया और यह आखिरी मुगल बादशाह थे जिन्हें दोस्तों भारत से क्या कर दिया गया, निर्वासित कर दिया गया, ठीक है। लिख रहा किस उर्दू कवि ने, किस उर्दू कवि ने दोस्तों क्या किया था, 1857 के विद्रोह को दोस्तों स्वयं अपनी आंखों से देखा था, या आप कह सकते हैं इसका प्रत्यक्षदर्शी था। तो दोस्तों Mirza Galik का नाम आता है यहां पर। किसका नाम आता है? Mirza Galik. कहा जाता है दोस्तों Mirza Galik एकमात्र ऐसा उर्दू कवि है जिसने इस विद्रोह को दोस्तों अपने आंखों से देखा था और इसका वर्णन भी किया है। 1857 की क्रांति के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री दोस्तों कौन था? जी हां दोस्तों, इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो इसका नाम था दोस्तों पाम स्टर्न। क्या नाम था दोस्तों? पाम स्टर्न नाम था, ठीक है, पाम स्टर्न, ठीक है, पाम स्टर्न नाम था दोस्तों, याद रखेंगे। इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? लॉर्ड पामस्टर्न कर सकते हैं दोस्तों, लॉर्ड पामस्टर्न या पामस्टर्न कर लीजिए। ये 1857 की क्रांति के समय, ठीक है। और क्रांति के समय दोस्तों गवर्नर जनरल कौन था? गवर्नर, गवर्नर जनरल दोस्तों कौन था? तो भारत का गवर्नर जनरल उस समय था दोस्तों Lord Canning. कौन था दोस्तों? Lord Canning, ये आपका गवर्नर जनरल था, ठीक है। तो दोनों सवाल आपको याद रखना है, दोनों आपके परीक्षा पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए और आगे बढ़िए। लिख रहा 1857 में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशस्त्र विद्रोह किया था? दोस्तों पिछली क्लास में अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि पंजाब और वाराणसी, पंजाब और वाराणसी दो ऐसे स्थान थे इस पूरे 1857 की क्रांति में जहां पर दोस्तों जनसाधारण ने विद्रोह किया था, ठीक है, जनसाधारण ने विद्रोह किया था और उसके साथ साथ दोस्तों सेना ने भी विद्रोह किया था, ठीक है। ये दो ऐसे स्थान थे, लेकिन उसके बावजूद भी आप याद रखेंगे यहां पर नामधारी सिखों का नाम आता है। जनसाधारण में दोस्तों सबसे ज्यादा हिस्सेदारी किसकी थी? तो याद रखेंगे नामधारी सिखों की हिस्सेदारी सबसे ज्यादा थी। तो नामधारी सिखों ने सबसे ज्यादा दोस्तों क्या किया है, यहां नेतृत्व में दोस्तों साथ दिया है। इसके अलावा दोस्तों अंग्रेजों का साथ भी सबसे ज्यादा किसने दिया था? तो अंग्रेजों का साथ भी दोस्तों गोरखाओं के साथ साथ सिखों ने भी दोस्तों साथ दिया था। अभी आगे एक सवाल आएगा, जरा देखिएगा कि पूछता है सवाल कि अठारह की क्रांति में अंग्रेजों का साथ किसने दिया? तो भारत के तमाम ऐसे राजा थे, तमाम ऐसे नरेश थे दोस्तों जिन्होंने 1857 की क्रांति में एक साथ कंधा से कंधा मिलाकर भारतीयों के साथ स्वतंत्रता के लिए युद्ध नहीं लड़ा, उन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया। तो आजादी कैसे मिलती? जब आजादी हर आदमी चाहता ही नहीं था तो आजादी मिलती कैसे? तो सवाल अभी आएगा, बहुत अच्छे अच्छे सवाल हैं, अगर आप पूरा देखेंगे वीडियो, ठीक है। मेरा काम है दोस्तों स्टार्टिंग से आसान लेवल से धीरे धीरे सवालों के पैटर्न को उठाना और उस लेवल तक ले जाना जहां तक आप सोच सकते हैं या जहां तक परीक्षा में आपका एग्जामिनर सोच सकता है, उस लेवल तक दोस्तों प्रश्न को ले जाना, ठीक है। तो मैं कोशिश कर रहा हूं ले जाने की, आप खाली साथ दीजिए और समझते चलिए, कोई दिक्कत नहीं, बहुत आराम से दोस्तों हल हो जाएगा, ठीक है। आगे आइए पढ़िए, लिख रहा है कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से, जी हां दोस्तों, चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली जो एनफील्ड राइफल थी दोस्तों, इस एनफील्ड राइफल को पूछ रहा है सवाल कि कब शामिल किया गया था। तो आपने पढ़ा था दोस्तों इसमें दो तरह के कारतूस लगते थे, एक दोस्तों गाय की चर्बी वाले कारतूस होते थे जिसमें गाय की चर्बी प्रयुक्त की जाती थी, और दूसरा था दोस्तों सुअर की चर्बी, ठीक है, सुअर की चर्बी। और ऊपर से सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात क्या थी कि इस कारतूस को खोलने के लिए उस चर्बी को दांत से काटना पड़ता था, ठीक है। और इसकी वजह से दोस्तों हिंदू मुस्लिम जो धर्म थे दोस्तों, जो संप्रदाय थे, इनके हृदय पर दोस्तों गहरा आघात हुआ और तभी दोस्तों इसको तात्कालिक कारक हम समझते हैं, ठीक है। अच्छा, ऐसा हुआ कब था दोस्तों? तो ऐसा हुआ था जनवरी में, ऐसा हुआ था जनवरी में, जनवरी 1857 में, ठीक है। जनवरी 1857 में इस तरह की चीजें हुई और अंततः आकर के दोस्तों 29 मार्च को, यानी फरवरी बीता और मार्च बीत ही रहा था दोस्तों, कि 29 मार्च 1857 में दोस्तों बैरकपुर में क्रांति हो जाती। कहां पर दोस्तों? बैरकपुर जो छावनी है, बैरकपुर छावनी में दोस्तों क्रांति हो जाती है। 34वीं नंबर की दोस्तों इन्फेंट्री बटालियन रहती है दोस्तों, जिसमें मंगल पांडे रहते हैं, उन्होंने दोस्तों क्या कर दिया, क्रांति कर दिया। तो ये तथ्य सामने आता है, ठीक है। अगला सवाल लिख रहा है दोस्तों, 1857 के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन कौन था? वैसे अंग्रेजों के तो सभी दुश्मन थे, क्या रानी लक्ष्मीबाई दोस्तों अंग्रेजों की दुश्मन नहीं समझी जाती थी? वो भी थी, ठीक है। क्यों थी दोस्तों? क्योंकि अंग्रेज चाहते थे कि झांसी को हड़प लिया जाए और झांसी का विलय कर दिया जाए ब्रिटिश साम्राज्य में, ठीक है। और रानी लक्ष्मीबाई ऐसा नहीं चाहती थी। अंग्रेज क्यों ऐसा चाहते थे? वो इसलिए चाहते थे कि एक नियम आया था राज्य हड़प नीति, और उसमें यह था दोस्तों कि कोई भी राजा अगर उसका स्वयं का कोई उत्तराधिकारी नहीं तो किसी को पुत्र को, दत्तक पुत्र को अपना उत्तराधिकारी नहीं नियुक्त कर सकता। ऐसे में झांसी को मिलाना उनके लिए बड़ा आसान हो गया था और रानी लक्ष्मीबाई चाहती नहीं थी। तो दुश्मन तो बहुत सारे थे, क्या Liaquat Ali नहीं दुश्मन थे? अरे दुश्मन नहीं होते तो अंग्रेजों के साथ लड़ते, अंग्रेजों के विपरीत क्यों जाकर लड़ते, ठीक है। तो दुश्मन तमाम थे, लेकिन उन सभी दुश्मनों में दोस्तों सबसे कट्टर दोस्तों किसे कहा गया? तो सबसे कट्टर कहा गया Maulvi Ahmadullah को। किसे कहा गया दोस्तों?
मौलवी, Maulvi Ahmadullah को, ठीक है, अहमद, Ahmad Ullah को, जी हाँ दोस्तों, महमी, Maulvi Ahmadullah खां को कहा गया, ठीक है। आपको पता होगा दोस्तों Maulvi Ahmadullah खां ये फैजाबाद से दोस्तों नेतृत्व कर रहे थे, ठीक है। अच्छा, ऐसा क्या हुआ कि इनको सबसे कट्टर दुश्मन मान लिया गया? ऐसा हुआ इसलिए दोस्तों कि इनकी, इनके साथ जो मुस्लिम थे, जो मुस्लिम संप्रदाय के लोग थे, वो ज्यादा दोस्तों प्रभावित थे और फैजाबाद की स्थिति एकदम अलग थी। फैजाबाद में दमन करने के लिए अंग्रेजों ने किसे भेजा था? तो जनरल रेनॉल्ड को भेजा था। अगर पूछे फैजाबाद में दोस्तों दमनकर्ता कौन था अंग्रेजों की तरफ से, तो क्या बताएंगे? जनरल, जनरल, जनरल रेनॉल्ड। क्या नाम था दोस्तों? जनरल रेनॉल्ड था दोस्तों, याद रखेंगे, ठीक है। फैजाबाद में यह था, ठीक है। फैजाबाद, फैजाबाद और फतेहपुर दोनों स्थानों पे दोस्तों कौन था? याद रखेंगे जनरल रेनॉल्ड था, इसको ध्यान रखेंगे। अच्छा, अंग्रेजों के पसीने किसने छुटा दिए? मतलब पूरे 1857 की क्रांति में कौन ऐसा था जिससे अंग्रेज लड़े तो, लेकिन जब जब लड़े तब तब हारे, जब जब लड़े तब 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 हारे, वो कौन था दोस्तों? तो जगदीशपुर से दोस्तों Kunwar Singh. 80 साल का बुढ़ा आदमी, लेकिन इतनी मार मारा अंग्रेजों को, इतनी मार मारा कि बिहार की वो धरती छोड़िए, उनको पूर्वांचल की धरती से भी भगा दिया। पूर्वांचल की धरती से भी दोस्तों अंग्रेजों को भगा दिया। अंग्रेज जाने से डरते थे, जैसे अंग्रेज चंद्रशेखर आजाद से नहीं कांपते थे, उनके पास था क्या? अरे पूरा चंद्रशेखर आजाद जिस दोस्तों स्थान पे थे जहां पर उनका घेराव हुआ था, ठीक है, जिसे आज तो आज हम चंद्रशेखर आजाद गार्डन के नाम से जानते हैं, लेकिन तब दोस्तों नाम अलग था, ठीक है। तो दोस्तों वो जो घेराव हुआ था वहां पर जिस तरह से अंग्रेज थर-थर कांपते थे, वैसे दोस्तों थर-थर कांपते थे Kunwar Singh से, ठीक है। तो ये चलिए बात की बात रही, आपको बताया भी गया है, आगे बढ़िए। लिख रहा है कौन सा आयोग 1857 के विद्रोह के दमन के बाद का दोस्तों लिखा है यहां पर, कह रहा उसके बाद भारतीय फौज के, भारतीय फौज के नौ संगठन से संबंधित है दोस्तों। तो एक आयोग बनाया गया था इसकी जांच पड़ताल के लिए, उस आयोग का नाम है दोस्तों Peel Aayog. कौन बना था दोस्तों? एक Peel Aayog बनाया गया था, वो इस संदर्भ में दोस्तों जांच पड़ताल कर रहा था, याद रखेंगे, ठीक है। 1857 की क्रांति के बाद जांच पड़ताल संबंधित आयोग कौन सा बनाया गया था? तो याद रखेगा Peel Aayog बना था। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला लिख रहा है किसने 1857 की क्रांति को क्या कह दिया दोस्तों? अब यहां से जो सवाल आएगा ना, इसको विशेष रूप से याद रखिएगा। क्यों? ये सवाल ऐसे सवाल हैं जो आप 10 बार पढ़ोगे और 11वीं बार भी भूल जाओगे, 20 बार पढ़ोगे 21वीं बार भूल जाओगे, 100 बार पढ़ोगे 101वीं बार भूल जाओगे। सर किया क्या जाए इसका? ठीक है, मैं तरीका बताता हूं क्या किया जाए। चलिए एक एक सवाल पर ध्यान दीजिएगा। लिख रहा है किसने क्रांति को क्या कहा दोस्तों? षड्यंत्र कह दिया। तो षड्यंत्र कहने वाला व्यक्ति भी दोस्तों क्या होगा? कोई ना कोई षड्यंत्रकारी ही होगा। तो याद रखिएगा इसको षड्यंत्र किसने कहा था? तो आपने नाम सुना होगा James Outram का, सुना है कि नहीं?
James Outram का नाम सुना है। James Outram ने इसको क्या दिया, एक षड्यंत्र की संज्ञा दी। इतना ही नहीं दोस्तों, James Outram के साथ साथ उसके जवान से जवान मिला रहा था William Taylor. क्या नाम था दोस्तों? William Taylor. और आपको शायद याद होगा दोस्तों, William Taylor ने बिहार में जाकर दोस्तों दमन किया था, ठीक है। बिहार में जाकर दोस्तों क्या किया था, क्रांति का दमन किया था। ये वही William Taylor है, गया था टेलर देखने और वहां Kunwar Singh का ट्रेलर देखने लगा, ठीक है, Kunwar Singh का ट्रेलर देखने लगा और तभी कहने लगा भैया ये षड्यंत्र है। क्यों? देखिए मैं ट्रिक बना रहा हूं, ट्रिक समझिए आप। आउट्रम को छोड़िए, मैं अगर आउट्रम की बात कर दूं अभी याद हो जाएगा आउट्रम भी। आउट्रम और William Taylor ये कहां चले गए थे दोस्तों? बिहार गए। बिहार गए तो मैंने कहा ना 80 साल के बुढ़े सिंह का पाला पड़ गया, ठीक है। तो 80 साल के बुढ़े ने जब लगा इनको मारने तो इनका नाम खाली टेलर था और ट्रेलर उसका चल रहा था, ट्रेलर बिहार वाले का चल रहा था, ठीक है, Kunwar Singh का ट्रेलर चल रहा था। याद रखेंगे ये बिहार से कौन थे, तो याद रखेगा बिहार से Kunwar Singh थे, ठीक है, Kunwar Singh थे। और इन्होंने नेतृत्व कहां से किया था, तो याद रखेगा जगदीशपुर से किया था। कहां से दोस्तों? जगदीशपुर से दोस्तों इन्होंने नेतृत्व किया था, ठीक है। तो Kunwar Singh लगे जब अपना ट्रेलर दिखाने ना, तो इनका नाम खाली टेलर था। और उसके बाद हुआ क्या, मैंने कहा ना खदेड़ दिया, बिहार की धरती से खदेड़ दिया, आउट, आउट मतलब आउट्रम। तो दोस्तों जब ये सब आउट हो गए ना, भाग गए, भाग खड़े हुए, तब इन्होंने कहा कि 1857 की क्रांति क्रांति नहीं है, विद्रोह नहीं है, ये षड्यंत्र है, ये षड्यंत्र है अंग्रेजों को भगाने का, तब इसने कहा था। इस तरह से आप याद रखेंगे ना तो 101 बार पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, एक बार में ही आपको याद हो जाएगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है किसने 1857 के विद्रोह को जातीय तथा राष्ट्रीय कर दिया। मतलब यार यहां हम बात कर रहे हैं कि 1857 की विशेषता थी कि Hindu Muslim Ekta है, और वहां ले जाके भी जाति घुसेड़ दिया, वहां ले जाके भी राष्ट्रीय कहा, ठीक है। परंतु यहां पर एक और शब्द लगा कि उन्होंने धार्मिक नहीं कहा, इन्होंने जातीय कहा, राष्ट्रीय कहा, लेकिन धार्मिक नहीं कहा। यह किसने कहा था दोस्तों? याद रखेगा Abul Kalam Azad. किसने कहा दोस्तों? Abul Kalam Azad. और सही मायने में बताएं Abul Kalam Azad कहेंगे क्या, ठीक है, कुछ कहना नहीं चाहिए था। उस समय Abul Kalam Azad पता नहीं पैदा भी, मैं तो देखा नहीं कि कब पैदा हुए, पैदा भी नहीं होते, बाद में दोस्तों आके बातें चलती, ठीक है। बहुत सारे चीजें ऐसी हैं जो 1857 की क्रांति समाप्त होने के बाद कही गई, ये तथ्य बाद में। और मुझे ऐसा लग रहा है दोस्तों 1857 में पैदा नहीं होंगे, उसके पीछे रीजन है ना कि अठारह सौ उनहत्तर के आसपास तो दोस्तों गांधी जी पैदा हुए थे। अब गांधी जी से बुजुर्ग तो रहे नहीं है, ठीक है। एक बात, दूसरी बात दोस्तों हम लोग पढ़ते हैं कि जो कांग्रेस के जितने भी अधिवेशन हुए थे उसमें अध्यक्षता करने की बात आती है, तो जो अबुल कलाम आजाद दोस्तों अध्यक्ष चुने गए थे तो सबसे युवा अध्यक्ष थे। तो ऐसे में दोस्तों 1857 में पैदा होते तो बुढ़े हो जाते ना, युवा कहाँ रह जाते, ठीक है। तो ऐसे में याद कर सकते हैं। तो याद रखेगा इन्होंने फिलहाल बाद में इस तरह के तथ्य प्रस्तुत किए हैं, तो इस सवाल को भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा 1857 की क्रांति को किसने राष्ट्रीय विद्रोह बताया? यह अच्छा सवाल है, ठीक है। अभी हमारे लिए काम के लिए दोस्तों एक ही सवाल है, अगर हमको बताया गया है कि षड्यंत्र दोस्तों किसने कहा, षड्यंत्र किसने कहा था, तो हमने पढ़ा था दोस्तों षड्यंत्र दो लोगों ने कहा था, एक William Taylor ने कहा था, एक William Taylor ने कहा था और एक आउट्रम ने कहा था। किसने कहा था? ट्रेलर और आउट्रम ने कहा था, ठीक है। वहीं दोस्तों हम पढ़ रहे हैं, अच्छा दूसरा दोस्तों हम लोगों ने कहा पढ़ा, किसने दोस्तों जातीय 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 एवं राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दिया। जातीय एवं राष्ट्रीय विद्रोह दोस्तों किसने कहा? जातीय एवं राष्ट्रीय विद्रोह, धार्मिक नहीं कहा तो धार्मिक का नाम भी नहीं लगाते हैं, याद रखेगा। हमने यहां पढ़ा दोस्तों Abul Kalam Azad. किसने कहा दोस्तों? Abul Kalam Azad ने यह कहा है। अभी आपसे राष्ट्रीय विद्रोह के बारे में पूछ रहा है, राष्ट्रीय विद्रोह किसने का बताया दोस्तों? तो याद रखेगा डिजा रायली ने बताया। किसने बताया दोस्तों? डिजा रायली ने बताया दोस्तों। डिजा रायली का नाम सुना होगा दोस्तों, याद रखेगा डिज रायली है, डिजा रायली नहीं, डिज रायली ने कहा दोस्तों कि 1857 की क्रांति जो थी ये राष्ट्रीय विद्रोह थी, ठीक है। तो याद रखेगा दोस्तों, रॉयल याद रख सकते हैं, रॉयल, ठीक है, डिज रॉयली, ठीक है, रॉयली से रॉयल याद रखेगा। इसका का नाम था कि राष्ट्रीय विद्रोह था, ये रॉयल विद्रोह था, ठीक है, रॉयल राष्ट्रीय, इस तरह से जोड़ के आप याद रखेगा तब आपको याद होगा, ठीक है। लिख रहा किस इतिहासकार ने 1857 की क्रांति को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई, ये बहुत अच्छा है दोस्तों कि पहली बार दोस्तों ऐसा महसूस हुआ कि हम अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं, ठीक है, हम अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं और ऐसा कोई हमारा अपना ही कह सकता है जिनको लेके आज भी देश में कुछ ऐसे गद्दार हैं जिनको मतलब ये नहीं लगता कि उन्होंने अपने देश के लिए कुछ किया, बंदे ने क्या से क्या कर दिया और आज तुम कटाक्ष कर रहे हो, शर्म नहीं आती, ठीक है, पता नहीं कैसे कैसे लोग हैं। हम बात कर रहे हैं दोस्तों विनायक दामोदर सावरकर जी की। जी हाँ दोस्तों, विनायक दामोदर दामोदर सावरकर, जिन्हें बीडी सावरकर कहते हैं दोस्तों, याद रखेगा विनायक दामोदर सावरकर जी का कहना था कि दोस्तों ये स्वतंत्रता की पहली लड़ाई थी, ठीक है, अपनी स्वतंत्रता के लिए, अपनी आजादी के लिए हम पहली बार उठ खड़े हुए थे, पहली बार लड़े थे। अच्छा आपको क्या लगता है, आप भी आप भी अगर ये शब्द अपने हाँ, अपने मुंह से बोलेंगे दोस्तों ये रोंगटे खड़े हो जा रहे हैं। और सच में अगर हम अपनी आजादी के लिए पहली बार कभी आवाज उठाए ना तो 1857 के दौरान ही दोस्तों हमने आवाज उठाया। अलग बात थी कि अंग्रेजों ने हमारे साथ बहुत बदसलूकी की, लेकिन हमने आवाज तो उठाया और आवाज उठाकर जो कंपनी सैकड़ों सालों से हमारे ऊपर राज कर रही थी उसका धुआं धुआं कर दिया, उसका जो है सारा चीजें यहां पर समाप्त होंगी, ठीक है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का समाप्ति तो हो ही गया, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा किसने 1857 की क्रांति को ईसाई धर्म के विरुद्ध एक धर्मयुद्ध का संज्ञा दे दिया कि ईसाई धर्म के विरुद्ध दोस्तों एक धर्मयुद्ध चल रहा है। तो याद रखेगा इनका नाम था एल L. R. Reese. क्या नाम था दोस्तों? L. R. Reese. अब क्योंकि विदेशी व्यक्ति हैं तो विदेशी जैसी बातों करते हैं, बातें भी किया इन्होंने कि ईसाई धर्म के विरुद्ध एक धर्म युद्ध की संज्ञा दे दिया। कहा यह ऐसा नहीं है, यह धर्म युद्ध है। हम तो एक ही धर्म युद्ध जानते थे कि महाभारत धर्म युद्ध लड़ा गया था जो धर्म और अधर्म के बीच में लड़ा गया था। आज पहली बार सुन रहा हूं दोस्तों, L. R. Reese ने कहा, L. R. Reese ने कहा, क्या कहा दोस्तों कि 1857 की क्रांति भी एक धर्म युद्ध थी। जी हाँ दोस्तों, और कैसा धर्म युद्ध है? तो ईसाइयों के विरुद्ध दोस्तों ये धर्म युद्ध था। ऐसा किसने कहा? L. R. Reese ने कहा। किसने कहा दोस्तों? L. R. Reese ने कहा। तो इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, STUDY91 के प्लेटफॉर्म से कई सारी किताबें लॉन्च की गई हैं।
अगर आपको बिलीव हो रहा है कि STUDY91 वाकई अपने क्वालिटी कंटेंट के लिए जाना जाता है, बेहतर स्टडी मटेरियल के जाना जाता है, तो याद रखिए जो हमारी किताबें हैं ना यार, यहाँ भी एंटीक चीजें हैं, एक बार मौका तो दीजिए, एक बार कोई किताब लेके तो देखिए, आपको लगेगा कि वाकई शानदार है, बहुत अच्छा मटेरियल है दोस्तों, और विश्वास कीजिए, ठीक है। किताबें तो लेंगे ही आप, बिना किताबें को तो पढ़ नहीं सकते, तो क्यों ना STUDY91 की किताबें, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर दोस्तों, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। किताबें ऑनलाइन ऑफलाइन हर जगह अवेलेबल है। कैश ऑन डिलीवरी चाहिए तो वो भी है दोस्तों, फ्लिपकार्ट, अमेजन, मीशो, जहां से इच्छा हो ऑर्डर कर लीजिए। और इतनी सस्ती किताबें हैं कि आपको मार्केट में मिलेंगी नहीं, ठीक है। फोटोकॉपी भी कराओगे ना तो महंगा ही पड़ेगा, ये जान लो आप, ठीक है। आगे क्या कहूं मैं आपसे, लिख रहा किसके अनुसार 1857 की क्रांति ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने फेंकने उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की क्रांति थी दोस्तों, ऐसा किसने कहा? किसने कहा दोस्तों कि 1857 की क्रांति ये भारतीय जनता के द्वारा की गई ऐसी क्रांति थी जो ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए थी, और हमने उखाड़ा भी, हमने उखाड़ भी दिया। याद रखिएगा एक कथन है दोस्तों, उखाड़ने पुखाड़ने की बात एक Karl Marx ने किया था। किसने किया था दोस्तों? Karl Marx ने किया था, ठीक है। तो याद रखेंगे, कैसे याद रखेंगे दोस्तों, उखाड़ने फेंकने की बातें याद रखेंगे, उखाड़ फेंकने की बात, फेंकने की बात दोस्तों किसने कहा था, इस पर स्टार लगा लीजिए, बस इतना याद रखेगा, ये मार्क है, ठीक है। और मार्क्स से याद रखेगा Karl Marx, मार्क्स से याद रखेगा Karl Marx, ठीक है, तो ये भी अच्छा हो जाएगा। या फिर ऐसे भी याद रख सकते हैं दोस्तों कि ब्रिटिश शासन को खत्म करने के लिए, मतलब ब्रिटिश कंपनी जो थी उसको खत्म करने के लिए, तो काल के गले में समा तो गई, काल के गले में समा गई, 1857 की क्रांति के बाद काल के गले में समा गई ना, तो काल से काल याद रखेगा, काल के गले में समा गई। इस तरह से आप ट्रिक बना लेंगे तो याद हो जाएगा। लेकिन किसने 1857 की क्रांति को राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित युद्ध की संज्ञा दिया? राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित युद्ध, याद रखेगा। यह कथन भी दोस्तों किसका था? विनायक दामोदर सावरकर जी का था। जी हां दोस्तों, विनायक दामोदर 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 सावरकर जी का कथन था। बस इसमें एक व्यक्ति का नाम और याद रखेगा, यहां पर एक और व्यक्ति हैं Ashok Mehta जी। कौन है दोस्तों? Ashok Mehta जी। उन्होंने भी दोस्तों इसको स्वीकार किया कि हाँ ये राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए क्या था दोस्तों, एक सुनियोजित युद्ध था, ठीक है। लिख रहा किसके अनुसार 1857 की क्रांति केवल एक सैनिक विद्रोह थी? ऐसा नहीं है यार, अगर सैनिक विद्रोह होता क्या आपको क्या लगता है तो दोस्तों सब लोग सैनिक ही थे, कोई राजा नहीं। Tatya Tope चलो क्या थे, Nana Saheb पेशवा क्या थे, या फिर बहादुर शाह जफर कौन थे, या फिर Begum Hazrat Mahal कौन थी, या Kunwar Singh कौन थे। दोस्तों अलग अलग वैरायटी के लोगों ने इसमें हाँ साथ दिया है। और इतना ही नहीं, हमारा साथ दोस्तों जनसाधारण के लोग भी दे रहे थे, किसान वर्ग दे रहा था, मजदूर वर्ग दे रहा था, ऐसे लोग जो अंग्रेजों से परेशान थे, प्रताड़ित थे, ऐसे सभी लोग दोस्तों हमारा साथ दे रहे थे। तो ऐसे में एक सैनिक विद्रोह कहना यह दोस्तों ठीक नहीं है, ठीक है। फिलहाल कहा दोस्तों किसने है, तो याद रखेगा सैनिक विद्रोह की संज्ञा दिया है P. Roberts ने। किसने दिया दोस्तों? ये भी पी के दिया था, ठीक है। तो ऐसे भी याद रख सकते हैं दोस्तों कि पी के P. Roberts ने क्या कहा दोस्तों, कहा भैया सैनिक विद्रोह है। क्या है? सैनिक विद्रोह है, सैनिक विद्रोह है। तरीका है याद करने का। मैंने आपसे कहा ना कि अगर मैं तरीका न बताऊं तो 100 बार पढ़ के आप 101वीं बार भूलने के लिए तैयार रहेंगे, इसलिए तरीके पर ध्यान दीजिए। मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूं, क्या समझाना चाह रहा हूं उस पर ध्यान दीजिए। तो P. Roberts याद रखेगा, इन्होंने पी के कह दिया कि ये केवल सैनिक विद्रोह था, जबकि ऐसा थोड़े था, उसमें तो अलग-अलग वैरायटी के लोग हिस्सा लिए थे। आ रहा है सवाल, आ रहा है, देखो लिख रहा 1857 की क्रांति में किसने भाग नहीं लिया। बहुत अच्छा सवाल दिया दोस्तों, किसने भाग नहीं लिया दोस्तों? तो याद रखेंगे जो शिक्षित वर्ग थे ना, पढ़े लिखे लोग, ठीक है, शिक्षित वर्ग दोस्तों, शिक्षित वर्ग के लोगों ने इसमें भाग नहीं लिया, पहली बात। दूसरा बात दोस्तों याद रखेगा, जो साहूकार थे, साहूकार थे, साहूकार काहे का भाग लेंगे, ठीक है, बढ़िया एसी टीवी लगी है तो काहे का उनको चिंता क्या है, क्यों भाग लेंगे। आज हमारे देश में अगर आवश्यकता पड़ जाए तो मुझे लगता है जो निचले तबके के लोग हैं, जो मिडिल कास्ट के लोग हैं, वो तुरंत दोस्तों साथ देने के लिए उतर आएंगे, देश का साथ देने के लिए। लेकिन जो हाई क्लास सोसाइटी दोस्तों, वो तुरंत क्या अपना बोरिया बिस्तर पैक करेगी, तुरंत विदेश जाएगी, उनको नहीं मतलब किसी चीज से। ये सब भौकाल वौकाल की बातें हैं, कोई मतलब मतलब नहीं किसी को देश से, समझ जाइए आप, एकदम साफ सुथरा है। तो साहूकारों ने दोस्तों साथ नहीं दिया। तीसरे नंबर पे जमींदारों ने साथ नहीं दिया। अरे जमींदार अपने पैर पे कुल्हाड़ी थोड़े मारेंगे, ठीक है। जमींदार दोस्तों, जमींदारों का भरण पोषण चलता था अंग्रेजों की वजह से, और अंग्रेजों का साथ न दे करके अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारेंगे, तो याद रखिएगा इन लोगों ने दोस्तों साथ नहीं दिया। फिर दोस्तों एक सवाल ये आता है कि साथ दिया किसने, साथ दिया किसने, ठीक है। तो याद रखेगा दोस्तों यहां पर अलग से याद दिया, याद रखेंगे साथ दिया किसने, तो साथ दिया दोस्तों किसानों ने। किसने साथ दिया दोस्तों? किसान पहले भी दोस्तों देशों के लिए लड़ते थे और आज भी साथ दिया दोस्तों जो मजदूर वर्ग के लोग थे दोस्तों, मजदूरों ने, ठीक है। और साथ दिया दोस्तों कई सारे ऐसे महान प्रसिद्ध हस्तियों ने, ठीक है, प्रसिद्ध हस्तियों ने, जिसमें हम प्रेम से दोस्तों किसका नाम लेते हैं, रानी लक्ष्मीबाई का नाम लेते हैं, Tatya Tope जी का नाम लेते हैं, Nana Saheb पेशवा का नाम लेते हैं, ठीक है। अपने जीवन काल में दोस्तों बहादुर शाह जफर में, जफर ने चाहे कुछ किया हो ना किया हो, लेकिन अंतिम समय आते आते दोस्तों इतना तो कर ही दिया कि देश के लिए लड़ाई लड़े, ठीक है। भले रंगून निर्वासित हो गए, वहां उनको सजा दे दिया गया, वहां उनकी मृत्यु हो गई, सब अलग बात है, लेकिन लड़े भैया अपने लिए, ठीक है। तो याद रखेगा दोस्तों इन लोगों ने साथ दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा 1857 की क्रांति के समय Lord Canning, अच्छा गवर्नर जनरल करा, इसने किस स्थान को अपना आपातकालीन मुख्यालय बनाया? जी हां दोस्तों, अपना आपातकालीन मुख्यालय किसे बनाया था? तो याद रखेंगे इलाहाबाद को बनाया था। किसे बनाया था दोस्तों? इलाहाबाद को दोस्तों इसने आपातकालीन मुख्यालय बनाया था। और इलाहाबाद में दोस्तों क्रांति किसने शुरू किया था? तो याद रखेगा यहां क्रांति शुरू किया था Liaquat Ali ने। किसने किया था? Liaquat Ali ने दोस्तों, याद रखेंगे यहां पर क्रांति शुरू किया था, ठीक है। आगे लिख रहा दोस्तों नील ने दोस्तों यहां समाप्त किया था। लिख रहा किस इतिहासकार ने लिखा कि तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ये ना तो प्रथम था, ये देखो बेइज्जती कर रहा है भाई, करा न तो प्रथम था बेजती, ठीक है। हम कहते हैं कि 1857 की क्रांति प्रथम स्वतंत्रता संग्राम थी, और ये कहता है ना तो ये पहला था, इसके पहले बहुत सारे हुए हैं, न ये राष्ट्रीय था क्योंकि इसमें पूरे देश के लोग नहीं थे, ठीक है, मद्रास वगैरह नहीं शामिल था, तो कहता है राष्ट्रीय भी नहीं था, और ना ही ये किसी तरह का स्वतंत्रता संग्राम था। क्यों? लोगों को स्वतंत्रता के लिए नहीं लड़ना था, लोग अपनी अपनी दोस्तों आजादी के लिए लड़ रहे थे, किसी को स्वतंत्रता से मतलब नहीं था, सबके अपने कारण थे। तो दोस्तों कहा किसने, याद रखेगा R. C. Mazumdar ने कहा। किसने कहा दोस्तों? R. C. मजुम मजुमदार ने दोस्तों ये मजेदार बात कही। अब मजेदार उसके लिए होगा, हमारे लिए थोड़े, ठीक है, हमारे क्रांति का मजाक उड़ा रहा, हमारे लिए थोड़े मजेदार है, ठीक है, लेकिन उसके लिए मजेदार बात है। तो R. C. Mazumdar का नाम याद रखेगा, उसने कहा ना तो ये पहला था, ना तो ये राष्ट्रीय था, और ना ही ये पहला स्वतंत्रता संग्राम था, ठीक है। तो इस तरह के दोस्तों तथ्य यहां पर आए हैं। आगे बढ़िए, लिख रहा 1857 की क्रांति के समसामयिक इतिहासकार कौन थे। मैं कहता हूं दोस्तों एक ऐसा सवाल, मतलब इस पूरे 30 सवाल में अगर मेरा कोई फेवरेट सवाल है ना, यही मेरा फेवरेट सवाल दोस्तों, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। जी हां दोस्तों, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, जितना कह लो आप इसके लिए उतना कम है। तो दोस्तों समसामयिक इतिहासकार का मतलब क्या होता है? जो उस समय में थे। समसामयिक का मतलब क्या होता है दोस्तों? समसामयिक का मतलब होता है जो जो उस समय समय विद्यमान थे, विद्यमान थे, विद्यमान थे। ऐसे इतिहासकारों का नाम लेना है जो बाद में आए, हम उनकी चर्चा नहीं करेंगे, जो उस समय में थे हम केवल उनकी चर्चा करेंगे दोस्तों। तो आइए एक एक का नाम लिखते हैं। पहला नाम लिखेगा दोस्तों मुंशी जीवनलाल जी का नाम, ठीक है, मुंशी जीवनलाल जी का नाम। अरे अपना ये नोट्स वोट्स खोल के देखोगे ना तुमको कुछ मिलेगा ही नहीं, ठीक है, मिलेगा ही नहीं। मैं आपसे बार बार कहता हूं दोस्तों, ये डोमो डेमो क्लास है, ये हम जो Modern History का फाउंडेशन बैच बना रहे हैं ये उसका डेमो क्लास है यार, ठीक है। और अगर डेमो क्लास में आप परेशान हो जा रहे हो तो सोचो जो हमारा पेड बैच होगा उसमें कितना हाई फाई कंटेंट दिया गया होगा। लेकिन क्या करेंगे, बच्चे में सब पैसे लेके परेशान रहते हैं और अन्य चीजों को लेके परेशान रहते हैं, वहां ध्यान मत डालिए, ठीक है। आप डेमो लेके इतना परेशान हैं तो सोचिए जो क्वालिटी कंटेंट हम अपने फाउंडेशन बैच में दे रहे हैं वहां क्या होगा। वहां तो ऐसी बातें होंगी, आपको तो हमारे डेमो की चीजें अपने नोट्स में नहीं मिल रहा है। हाँ, जाके अपने टीचर से पूछो ना कि भाई 1857 की क्रांति पढ़ाए तो वाला सवाल कहाँ है, या ये जो 30 सवाल मैं दे रहा हूं उस 30 में से आपके नोट्स में लिखा है कि नहीं कुछ बातें, 5-10 लिखा है तो बाकी का 20 कहां है, कौन सवाल करेगा? वहां फीस नहीं दिया आपने, दिया होगा फीस ना, तो देखिए, और देखने से पहले काम और करिए और पूछने से पहले काम करिए, पहले दूसरों पर कटाक्ष करने से पहले खुद देखिए, नोट करिए, ठीक है, नोट करिए अपने हाथ से। पहला काम करिए कि अपना डायरी उठाइए, अपनी कॉपी उठाइए, जहां पर आपने 1857 के नोट्स को तैयार किया है वहां पर एक नया पेज जोड़िए, जो तथ्य आपको नए मिल रहे हैं पहले उसको नोट करिए, तब ये पूछने पाछने का काम करिए, ठीक है। कुछ लोग होते हैं पहले चले जाएंगे पूछने, काहे नहीं पढ़ा है, क्यों नहीं पढ़ा, अरे वो बाद में करना, पहले आप अपने अंदर सुधार करो, पहले हमें सुधारना है ना, तो पहले आप अपने अंदर सुधार करो तब पूछने का काम करना। तो मुंशी जीवनलाल जी का नाम याद रखेगा, ठीक है। सर Sir Syed Ahmed Khan का नाम याद रखेगा, Sir Syed अहमद खां का नाम याद रखेगा। इतना ही नहीं, कुल तीन चार लोग दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों Durgadas का नाम याद रखेगा, Durgadas का नाम याद रखेगा, और चौथे नंबर पे Muinuddin का नाम याद रखेगा, ठीक है, ठीक है, Muinuddin. ये चार ऐसे लोग थे दोस्तों। एक मुंशी जीवनलाल है, मुंशी जीवनलाल है, Sir Syed Ahmed Khan है, और कौन है दोस्तों, Durgadas जी हैं, और कौन है दोस्तों, Muinuddin. ये चार ऐसे इतिहासकार हैं जो उस समय विद्यमान थे। और Mirza Galik वो तो उर्दू कवि था जिसने इसे देखा था पूरी क्रांति को, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है दोस्तों 1857 के विद्रोह के संदर्भ में किसे उसके मित्र ने धोखा दिया और उसी के कारण दोस्तों अंग्रेजों द्वारा वो व्यक्ति बंदी बनाकर क्या कर दिया गया दोस्तों, मार दिया गया। तो उनका नाम था दोस्तों Tatya Tope. जी हाँ दोस्तों, Tatya Tope को दोस्तों धोखा मिला था। और Tatya Tope का मूल नाम दोस्तों आपसे आपकी परीक्षा में पूछा जाता है तो क्या याद रखेंगे दोस्तों, आत्माराम पांडुरंग। क्या नाम था दोस्तों, आत्माराम पांडुरंग। जी हाँ दोस्तों, आत्माराम पांडुरंग नाम था दोस्तों Tatya Tope जी का, ये मूल नाम है, ठीक है, इसको भी याद रखेंगे। लिख रहा है किस स्थान पर हुए विद्रोह के दमन के दौरान ब्रिटिश सैन्य अधिकारी, जी हाँ दोस्तों, हैवलाक की मृत्यु हो गई। जी हाँ दोस्तों, हैवलाक की मृत्यु ये दोस्तों कहां पर हुई थी, तो याद रखेगा ये गया था लखनऊ में दमन करने, ठीक है, लखनऊ में दमन करने गया था और वहीं पर दोस्तों हैवलाक की मृत्यु हो गई। लखनऊ में कई बड़े अंग्रेज अधिकारियों की मृत्यु हुई, याद रखेगा। लखनऊ में दोस्तों नेतृत्व कौन कर रहा था, तो याद रखेगा यहां से नेतृत्व का काम कर रही थी कौन, Begum Hazrat Mahal, ठीक है, बेगम Begum Hazrat Mahal, ठीक है। और याद रखेगा यहां पर दोस्तों कई बार कहा जाता है कि अंग्रेजों के साथ जाकर के कौन मिल गया था, ठीक है, तो याद रखेगा हम धोखेबाज कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं दोस्तों, धोखेबाज कह सकते हैं। तो धोखेबाज के रूप में जीनत महल को याद किया जाता है। किसे दोस्तों, जीनत महल धोखेबाज थी, और हजरत महल दोस्तों, Begum Hazrat Mahal, वो हमारे क्रांति में दोस्तों उन्होंने सहयोग दिया था। तो इन दोनों तथ्यों को याद रखेगा, बाकी हैवलाक वाली बात तो याद ही रखेंगे, ठीक है। लिख रहा है किसके मत में 1857 की क्रांति आरंभ में क्या थी दोस्तों, शुरुआत में उन्होंने कहा कि यह तो सैनिक विद्रोह था, जो बाद में क्या हो गया दोस्तों, राष्ट्रीय विद्रोह बन गया, या जो बाद में क्या हो गया, स्वतंत्रता संग्राम में परिणत हो गया। शुरुआत में सैनिक विद्रोह था क्योंकि ये स्टार्ट हुआ था दोस्तों किसके, किससे, मंगल पांडे से, तो सैनिक विद्रोह था, लेकिन बाद में इसमें ज्यादा लोग सम्मिलित हो गए, तब दोस्तों राष्ट्रीय विद्रोह हो गया। तो याद रखेगा ये किसने कहा दोस्तों, ये कहा यसन सेन ने। किसने कहा दोस्तों, एस एन सेन। जी हाँ दोस्तों, और एस एन सेन थे कौन दोस्तों, तो याद रखेगा ये उस समय के सरकारी इतिहासकार थे। कौन थे दोस्तों, सरकारी इतिहासकार, सरकारी इतिहासकार थे, ठीक है, प्राइवेट वाले नहीं थे, ठीक है। तो वही कहेंगे जो सही है। जाति आधार पर, बहुत बढ़िया सवाल, क्या लिखा दोस्तों, जाति आधार पर 1857 के विद्रोह के दमन में अंग्रेजों का सहयोग दोस्तों किसने दिया था, तो कुल तीन ऐसे लोग हैं दोस्तों जिन्होंने अंग्रेजों को सहयोग दिया। पहला याद रखेगा, इस लड़ाई में सिख दोस्तों किसका साथ दे रहे थे? याद रखेगा अंग्रेजों का। लेकिन नामधारी सिख किसका साथ दे रहे थे? वो विपरीत में थे, ठीक है। दूसरा याद रखेगा जो गोरखा थे दोस्तों, गोरखा ये भी किसका साथ दे रहे थे? ये भी दोस्तों अंग्रेज का साथ दे रहे थे। तो सिख दे रहे थे, दूसरा गोरखा दे रहे थे, तीसरा दोस्तों सिंध के जो पठान थे ना, सिंध के पठान, ठीक है, ये सिंध के पठान भी किसका साथ दे रहे थे? ये अंग्रेजों का साथ दे रहे थे। अगर जाति आधार पर देखा जाए तो ये तीन लोग दोस्तों साथ दे रहे थे अंग्रेजों का, ठीक है। इस तथ्य को भी याद रखेंगे। अगला देखिए, लिख रहा अठारह के विद्रोह की असफलता के बाद, असफलता के बाद मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को कहां व किसने गिरफ्तार किया? देखिए भेजा गया था रंगून हो तो आपने पढ़ लिया, लेकिन कहां व किसने गिरफ्तार किया तो याद रखेगा हुमायूं के मकबरे के पास से गिरफ्तार किया गया। हुमायूं के मकबरे, मकबरे के पास से दोस्तों इन्हें क्या कर दिया गया? गिरफ्तार किया गया। दूसरा सवाल क्या लिख रहा है दोस्तों, ये तो पहला सवाल हो गया। दूसरा लिख रहा है किसने, कहां तो बता दिया, और किसने दोस्तों गिरफ्तार कर लिया, तो दिल्ली में था कौन? दिल्ली में दोस्तों लेफ्टिनेंट हडसन था। कौन था दोस्तों? ये नेतृत्व कर रहा था ना, ठीक है, अंग्रेजों का नेतृत्व कर रहा था। तो लेफ्टिनेंट हडसन, हडसन इसने ही दोस्तों दोस्तों गिरफ्तार किया था। इस तथ्य को भी याद रखेगा। और उसके बाद बहादुर शाह जफर को दोस्तों रंगून भेज दिया गया, ठीक है, जहां पर उनकी मृत्यु हो जाती है अठारह सौ बासठ के आसपास, ठीक है। इस तथ्य को भी आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। लिख रहा है कौन सा स्थान अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से अछूता रहा? तो दोस्तों दक्षिण भारत में यह विद्रोह नहीं हो पाया था। दक्षिण भारत में दोस्तों खास करके जो मद्रास है दोस्तों, ये आपका क्या था दोस्तों, अछूता रहा, ठीक है, वहां पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति नहीं हुई थी, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कौन से नेता ब्रिटिश दमन चक्र बढ़ने पर दोस्तों कहां चले गए थे? नेपाल चले गए थे, ठीक है। क्यों दोस्तों? क्योंकि विद्रोह का दमन चक्र दोस्तों बहुत तेजी से बढ़ रहा था और ऐसे में कोई रास्ता नहीं था। दोस्तों कई सारे नेता दोस्तों चले गए, जिसमें Nana Saheb का नाम आता है। Nana Saheb कहाँ चले गए दोस्तों? Tatya Tope को धोखे से मार दिया गया था, तो ऐसे में Nana Saheb का निकल जाना ही सही था। दूसरा दोस्तों वो जो फैजाबाद से दोस्तों आप पढ़ रहे थे, सॉरी बरेली से, फैजाबाद से नहीं बरेली से खान बहादुर खां, खान बहादुर खां, अच्छा पीछे मेरे मुंह से निकला था ना खान अब्दुल गफ्फार खां, वो पाकिस्तान के थे, उन्हें सीमांत गांधी कहा जाता है, ठीक है। खान बहादुर खां याद रखेगा, ये बरेली से थे, ठीक है, ये बरेली से थे, ठीक है। बाकी ये कानपुर से थे, तो ये भी दोस्तों कहाँ चले गए थे? नेपाल चले गए थे। और Begum Hazrat Mahal जो लखनऊ से थी दोस्तों, Begum Hazrat Mahal, हजरत महल ये भी दोस्तों निकल गई थी। क्यों? जीनत महल यहाँ पे धोखेबाजी कर रही थी, इस वजह से इनको भी निकलना पड़ा, ठीक है। लिख रहा है किस किन ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में दोस्तों अपना जीवन खोया है? तो दोस्तों पीछे हमने पढ़ा था कि लखनऊ में सबसे पहले अपना जीवन किसने खोया था? लखनऊ में जो शांत करा रहा था दोस्तों हैवलाक, ठीक है, वो याद रखेगा पहले, तो याद रखेंगे एक तो हैवलाक, हैवलाक की जान गई थी लखनऊ में, ठीक है।
याद रखेंगे हैवलाक, हैवलाक का जान गया था। दूसरा जो आप हडसन पढ़ रहे थे ना, हडसन जिसने दोस्तों किसे गिरफ्तार किया था, जिसने बहादुर शाह जफर को गिरफ्तार किया था वो, और लॉरेंस, ठीक है लॉरेंस, ये तीन ऐसे अंग्रेज अधिकारी हैं जिन्होंने दोस्तों अपना जीवन कहाँ खोया, याद रखेगा ये इन्होंने लखनऊ में मारे गए दोस्तों, ये सारे के सारे लोग याद रखेंगे, ठीक है। तो जब भारतीय मरे तो कई सारे अंग्रेज अधिकारियों की भी दोस्तों मृत्यु होती है, ये तथ्य भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो कैसा लगा आज की क्लास पढ़कर ये बताइए, ठीक है, समझ में आया अच्छे से? देखिए कंटेंट अच्छा है तो मुझे पता है, मैं मेहनत से कंटेंट बना रहा हूं तो मुझे पता है कि एक एक लाइन यहां पर इंपॉर्टेंट है। लेकिन एक चीज मैं और आपको बता दूं, इतना अच्छा कंटेंट होने के बावजूद भी और इतना बड़ा सब्सक्राइबर बेस होने के बावजूद भी ये वीडियो जब जाता है ना तो इस पर वॉचिंग देखिए कितना रहता है पता है, 100, 200, 300, बड़ा बेइज्जती सा फील होता है। फिर मुझे लगता है कि लोग कहाँ चले गए, ज्ञान बट रहा है लेकिन लोग गए कहाँ हैं, क्या चाहिए उन्हें, किसकी तलाश है, ठीक है। तो याद रखिएगा कुछ लोग हमेशा कस्तूरी मृग ढूंढते रहते हैं दोस्तों, मिलता कुछ नहीं उन्हें, ठीक है। आप जिसकी तलाश कर रहे हो यहाँ पे है, बस आपको रुकने की जरूरत है और डेली पढ़ने की जरूरत है। दिक्कत किस बात की है ना कि आप ना अपने आप से चालाक बनते हो, आपको लगता है ये वाला टॉपिक नहीं आता तो पढ़ लूं, ये वाला टॉपिक तो परीक्षा में पूछा नहीं जाता उसको छोड़ दूं। आप लगते हो चालाक बने और वही चालाकी आपकी सफलता को आपसे दूर ले जाती है। और जब तक आप चालाक बनते रहोगे तब तक दोस्तों आप सफल नहीं होंगे। सफल होने के लिए कंटिन्यूटी के साथ मेहनत करना पड़ता है। आप देखो ना, मैं पूरा एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ाया, एक सिंगल टॉपिक छोड़ा नहीं, पूरा मिडावल हिस्ट्री पढ़ाया, छोड़ने के लिए बहुत सारा टॉपिक था लेकिन मैंने कुछ भी स्किप नहीं किया। Modern History पे आया, एक सिंगल टॉपिक दोस्तों स्किप नहीं कर रहा हूं, हर टॉपिक पर हम चर्चा कर रहे हैं। लेकिन अब मैं भी तो कर सकता था, इसके जगह आपको स्ट्रेटेजी की क्लास दे देता, खूब बढ़िया बढ़िया वॉचिंग आती, लेकिन सोचना पड़ेगा ना, आप मेरे जैसे नहीं बन पाओगे। मेरे जैसे बनने के लिए त्याग करना पड़ता है और अथाह मेहनत करना पड़ता, अथाह मेहनत, एक दिशा में अथाह मेहनत बिना कुछ सोचे समझे, ये ये करना आसान बात नहीं है। आपके आप कब कर पाओगे? जब आप भी डिसाइड कर लोगे कि मुझे एक एक पार्ट देखना है, समझना है, सीखना है। नितिन सर ने कहा बाद में बातचीत करना, पहले नोट्स बनाना है, पीडीएफ मिल रहा अपनी जगह, अपने आप से नोट्स बनाना है कि नितिन सर पढ़ाते समय क्या क्या बता रहे हैं। और ये सब पढ़ करके ना तब आप किताब खोलिए, आपको लगेगा कि यार कुछ नई बात है ही नहीं किताब में, वही बात है जो यहाँ क्वेश्चन के आधार आधार पर मैं दे रहा हूं, उतनी ही बात दोस्तों आपको अपनी किताबों में मिलेंगी। तो दोस्तों मेहनत से पढ़ाई करिए। बहुत सारे विषय ऐसे हैं जो पूरी तरह से यूट्यूब पर पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं के दोस्तों हैंड रिटन नोट्स हैं जिन्हें आप परचेज कर सकते हैं हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से। बाकी किताबें भी आ गई हैं, फाउंडेशन बैच आ गया है और डेमो क्लास चली रहा है, सब कुछ है। तो आइए आप देखिए, मजा लीजिए, ठीक है, अच्छा लगेगा, सिलेक्शन भी हो जाएगा दोस्तों, लेकिन अगर मेहनत करेंगे तो ठीक है। तो आज का सेशन ही समाप्त होता है। कोई बात भली बुरी लगी हो दोस्तों तो माफ़ करना, क्षमा चाहता हूँ, नहीं बोलना चाहता लेकिन फिर भी कभी-कभी निकल जाता है, ठीक है।
खैर माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों, कोशिश करिएगा अच्छा लगा हो तो एक वीडियो को दोस्तों शेयर करिएगा किसी ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप पे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ें। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए एक बार, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको तभी मिल पाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। आज तो कमेंट करोगे नहीं, लाइक भी नहीं करोगे, इतना ज़्यादा सुना जो दिया हूँ, ठीक है। खैर अपनी बात है, क्रांति की बात थी तो क्रांति में जोश हमारे अंदर भी आ गया, बोल दिया दो बार, ठीक है, और आपके भलाई के लिए बोला, ठीक है। बुरा लगा हो तो अपने घर रहो। <laughs> चलो कोई बात नहीं, माफ़ करना यार। Thank you, thank you so much दोस्तों, मिलते हैं अगले लेक्चर में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।